Hello students, welcome to my YouTube channel maths idol. Myself doctor kavita gupta. बच्चों, आज हम जो हमने अपना चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है फोर्थ, उसका फिफ्थ लेक्चर है, जिसमें बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल आपको करवाऊंगी 4.3.6। ये आपकी बुक में पेज नंबर 107 पे दिया हुआ है। सो लेट अस स्टार्ट बेटा, कोई बच्चा छोड़े ना, क्वेश्चन ऐसे एग्जाम में आ जाते हैं। Reduce into canonical form and this is given to you. तो आप फिर से वही काम करेंगे कि पहले डिस्क्रिमिनेंट निकालेंगे। तो डिस्क्रिमिनेंट के लिए ए है आपका coefficient of u x x which is 1 here, b is the coefficient of u x y which is 2 cosec y, c is the coefficient of u y y which is cosec square y. So find out the discriminant b square minus 4ac. This is my, uh, 0. So it is a parabolic equation. Then we solve the quadratic equation a lambda square plus b lambda plus c equal to 0. Values डाल दी, आपका डिस्क्रिमिनेंट 0 है तो सेम रूट आएंगे, इक्वल रूट्स आएंगे, तो that root is coming out to be lambda, uh, equal to minus cosec y आ गया आपके पास root. Now we solve the equation dy by dx plus lambda equal to 0. आप देख रहे होंगे कि इस पूरे चैप्टर में सेम स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। हर एक में आपने एक बारी स्टेप्स याद कर लिए तो just a matter of calculation only. तो आपने ये वैल्यू डाल दी लैम्डा की, यहाँ पे लैम्डा की वैल्यू डाल के इसको सॉल्व किया आपने dy by dx equal to cosec y, तो y के नीचे y वाली चीजें ले आए, वेरिएबल सेपरेबल फॉर्म लग गई, 1 अपॉन कॉसेक is sine y। आपने दोनों तरफ इंटीग्रेशन किया, साइन y का इंटीग्रेशन माइनस कॉस y आ जाएगा और dx का इंटीग्रेशन x आ जाएगा। मैंने constant of integration c1 add कर लिया यहाँ पे, इसको सॉल्व किया तो c1 की वैल्यू निकालते हैं और इसे हम xi मान लेते हैं। तो मैंने इसको xi मान लिया, let xi equal to x plus cos y. This is my substitution that I am going from xy plane to xi eta plane. तो जो मेरा पहला इंटीग्रल निकल कर आया उसको मैंने xi मान लिया, ईटा को मैं अपनी तरफ से चूज करूंगी। देखो मैंने जितने भी एग्जाम्पल्स कराए हैं आपको पैराबोलिक के, this is the third example that I am doing. So मैंने हर बारी ईटा को y लिया है और अपनी चॉइस को जस्टिफाई करने के लिए जेकोबियन निकाला। So now I find this Jacobian here. Jacobian सबको पता है formula del xi eta by del x y. आपने इसको सॉल्व किया, जब आपने इसको सॉल्व किया तो आपका जेकोबियन निकल कर आ गया 1 which is non zero. अगर जेकोबियन नॉन जीरो है it means we can move from x y plane to xi eta plane and our substitution that we have taken from our side to be eta equal to y is justified choice, right? So मेरी चॉइस आ गई eta equal to y। तो मैंने अब फाइनल कर दिए कि मैं xi की सब्सटीट्यूशन लूंगी x plus cos y और eta की लूंगी y। अब हमेशा की तरह सारे फर्स्ट ऑर्डर और सेकंड ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव्स निकाल लीजिए xi और eta के। सबको पता है कि कितने निकलेंगे, xi x, xi y, eta x, eta y, और फिर इनके सबके सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव्स भी निकाल लीजिए, ठीक है। फिर क्वेश्चन के अंदर जितने भी वेरिएबल्स आपको दिख रहे हैं क्वेश्चन में हमें यू एक्स एक्स दिख रहा था, u x y, u y y, whatsoever, उन सबके फॉर्मूले लिखते जाइए और वैल्यू सब्सटीट्यूट करते जाइए। तो हमने यू एक्स एक्स का फॉर्मूला ये लास्ट क्लास में भी सीखा था, ये वाला फॉर्मूला यू एक्स एक्स के सबको इस चैप्टर को करने के लिए आपको u x, u y, u x x, u x Y और यू वाई वाई ये पांच फॉर्मूले लर्न करने हैं। मैंने लर्न करने की टेक्निक पहली क्लास में सिखा दी थी, शुरू की एक दो वीडियो जरूर देख लें बेटा, मैं बार बार नहीं सिखाऊंगी लर्न करना, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला है, इसमें आपने जो ऊपर वैल्यूज कैलकुलेट करी थी वो सारी वैल्यूज डाल दी है, राइट। फिर आप यू एक्स वाई निकाल लीजिए, ये भी इसका यू एक्स वाई का मैंने पहले फॉर्मूला लिखा है और फिर फॉर्मूले में वैल्यू सब्सटीट्यूट करी है। सब बच्चे वीडियो को पॉज करके खुद वैल्यूज डालेंगे, राइट। ये आ गया आपके पास। फिर आपने यू वाई वाई निकाल लिया, इसमें भी आपने सारी फॉर्मूला लिखा और वैल्यूज डाल दी है, क्लियर। ये आ गया आपका यू वाई वाई। अब जो गिवन क्वेश्चन था, देखो ये है आपका given question u x x plus two cosec y u x y plus cosec square y u y y, इसमें सारी वैल्यूज को डाल दीजिए। जब आपने इसमें सारी वैल्यूज डाली और इसको सॉल्व किया तो बहुत सारी टर्म्स होंगी जो आपकी कट जाएंगी। आपको पता है पैराबोलिक है तो या तो यू ईटा ईटा बचेगा या यू जाई जाई बचेगा, ठीक है ना। तो जब हमने इसे सॉल्व किया तो देखो मेरे पास बच गया u eta eta minus cos y u xi equal to zero. ये कॉसेक स्क्वायर वाई बचा था, जो इधर कॉसेक स्क्वायर वाई आपका जीरो नहीं लेंगे हम तो क्या होगा, बीच वाली ब्रैकेट आपकी जीरो आ जाएगी। तो ये वाली ब्रैकेट आपके पास जीरो आ गई है, ठीक है। तो आपको बताया मैंने कि सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव्स जो आते हैं उसको इक्वल टू के एक साइड रखो और बाकी सारी चीजें दूसरी साइड पे ले आओ। तो ये आ गया मेरे पास। अब ये जो आया ना मेरा, इसके अंदर कॉस वाई दिख रहा है। मैंने आपको बताया या तो सारी इक्वेशन जाई ईटा में या सारी इक्वेशन आपकी एक्स वाई में होनी चाहिए। तो अभी आप अगर आंसर अपना यहाँ छोड़ देंगे तो ये ठीक नहीं रहेगा, आप इसको वाई को रिप्लेस कीजिए जाई ईटा से। तो वाई मेरा ईटा हमने लिया हुआ था तो इस वाई की जगह मैंने ईटा डाल दिया, ठीक है। तो u eta eta equal to cos eta u xi, ये आपकी रिड्यूस्ड canonical form निकल कर आ गई, ठीक है बेटा। मैंने बताया आपको कि पैराबोलिक के अंदर या तो यू ईटा ईटा बचता है या यू जाई जाई बचता है। फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव कोई सा भी बच सकता है, ठीक है ना। सेकंड ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव में पैराबोलिक होगा तो यू जाई जाई या यू ईटा ईटा बचता है, हाइपरबोलिक होगा तो यू जाई ईटा बचता है, ठीक है बेटा। तो इसमें सिर्फ canonical form में रिड्यूस ही करना था आपको, सॉल्व नहीं करना था। तो ये आपका यहाँ तक आ गया रिड्यूस्ड canonical form. सो बच्चों नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं, चैप्टर को और आगे चलाएंगे। टिल देन पढ़ाई करते रहें, ऑल द बेस्ट।